Hello friends, welcome to study news. आज हम science के एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में स्टडी करेंगे, जो है heart and circulatory system. So let's start. विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हृदय एवं उसकी संरचना का अध्ययन किया जाता है, उसे cardiology कहा जाता है। हृदय का मुख्य कार्य रक्त को पंप करना है। हृदय ना ही रक्त को शुद्ध करता है और ना ही अशुद्ध करता है। हृदय के संदर्भ में रक्त का शुद्धिकरण फेफड़ों में होता है। हृदय के संदर्भ में शुद्ध रक्त का आशय oxygen युक्त रक्त से होता है और अशुद्ध रक्त का अर्थ है carbon dioxide युक्त रक्त होना। आर्टरी मतलब धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है जो हृदय से अंगों की ओर जाता है, जबकि pulmonary artery यानी फुफ्फुस धमनी में अशुद्ध रक्त बहता है। ये अशुद्ध रक्त फुफ्फुस धमनी के द्वारा हृदय से फेफड़ों की ओर जाता है। आप इस ग्राफ में देख सकते हैं कि ये जो नीले रंग में दिखाया गया है ये oxygen विहीन रक्त है जो फुफ्फुस धमनी द्वारा हृदय से फेफड़ों की ओर जा रहा है। शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है जो हृदय से अंगों की ओर जाता है। Pulmonary vein यानी फुफ्फुस शिरा में शुद्ध रक्त बहता है जो फेफड़ों से हृदय की ओर जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फुफ्फुस शिराओं द्वारा शुद्ध रक्त फेफड़ों से हृदय के बाएं अलिंद में आ रहा है। इस ग्राफ में आपको ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये lungs हैं, फेफड़ा, और ये heart है हमारा हो गया, और ये ह्यूमन बॉडी है। ये जो ब्लू लाइंस हैं ये carbon dioxide युक्त रक्त है और जो रेड लाइन है ये oxygen युक्त रक्त है। अब आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि शिरा हमेशा हृदय की ओर रक्त लाती है, जिसमें आप देख सकते हैं कि pulmonary vein जो शुद्ध रक्त लेकर आ रही है वो फेफड़ों से हृदय की ओर लेकर आ रही है, और जो अशुद्ध रक्त veins ला रही है वो बॉडी से हृदय की ओर ला रही हैं। अब आप देख सकते हैं कि धमनियां हमेशा हृदय से बाहर की ओर रक्त ले जाती हैं। धमनियां हृदय से शुद्ध रक्त बॉडी की ओर ले जाती हैं और फुफ्फुस धमनी अशुद्ध रक्त हृदय से फेफड़ों की ओर ले आती हैं। केशिकाओं का शरीर में जाल बिछा रहता है। केशिका वह स्थान होता है जहां पर oxygen और carbon dioxide का विनिमय होता है। मनुष्य का हृदय कार्डियक टिश्यू से बना होता है। मनुष्य का हृदय 12 सेंटीमीटर लंबा और 9 सेंटीमीटर चौड़ा होता है और इसका वजन 300 से 350 ग्राम होता है। हृदय thoracic cavity यानी वक्षीय गुहा में दोनों फेफड़ों के मध्य स्थित होता है। हृदय खोखला एवं शंक्वाकार संरचना के रूप में होता है।
हृदय में पाई जाने वाली सेप्टम नामक मांसपेशी हृदय को दो भागों में बांट देती है, जिसका बायां भाग शुद्ध रक्त के परिसंचरण एवं दाएं भाग में अशुद्ध रक्त के परिसंचरण से संबंधित होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है सेप्टम। मनुष्य का हृदय चार कक्षों वाला होता है, जिसमें दो अलिंद और दो निलय होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है सेप्टम, ये है राइट एट्रियम जिसे दायां अलिंद कहते हैं, ये है लेफ्ट एट्रियम जिसे बायां अलिंद कहते हैं, ये है राइट वेंट्रिकल जिसे दायां निलय कहते हैं और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल जिसे बायां निलय कहते हैं। मछ मछलियों में दो कक्षों वाला हृदय पाया जाता है, जिसमें एक अलिंद और एक निलय होता है। उभयचर जंतुओं में जैसे मेंढक में तीन कक्षों वाला हृदय पाया जाता है, जिसमें दो अलिंद और एक निलय होता है। रेप्टाइल्स की बात की जाए तो जैसे सांप और छिपकली में तीन कक्षों वाला हृदय पाया जाता है, जिसमें दो अलिंद और एक निलय होता है। मगरमच्छ में चार कक्षों वाला हृदय पाया जाता है, जो कि यह भी एक सरीसृप है। इसमें दो अलिंद और दो निलय पाए जाते हैं। मिट्ठुओं यानी पक्षियों की बात की जाए तो इसमें भी चार कक्षीय हृदय होता है, जिसमें दो अलिंद और दो निलय पाए जाते हैं। स्तनधारी जीवों में जैसे मनुष्य, व्हेल, डॉल्फिन, चमगादड़, इन सब में चार कक्षों वाला हृदय पाया जाता है, जिसमें दो अलिंद और दो निलय होते हैं। अलिंद और निलय एक दूसरे से वाल्व के माध्यम से अलग रहते हैं। वाल्व के ऊपर वाला भाग अलिंद और नीचे वाला भाग निलय कहलाता है। बाएं वाले भाग में वाल्व की संख्या दो होती है, इसलिए इसे बाइक्यूस्पिड वाल्व या मिट्रल वाल्व कहा जाता है, जबकि दाएं वाले भाग में वाल्व की संख्या तीन होती है, इसीलिए इसे ट्राइक्यूस्पिड वाल्व कहा जाता है। हृदय के सबसे ऊपर महाधमनी पाई जाती है, जो शरीर के सबसे बड़ी धमनी है। महाधमनी में तीन कपाट पाए जाते हैं, मतलब तीन वाल्व पाए जाते हैं, जो अर्धचंद्राकार होने के कारण सेमील्यूनर वाल्व कहलाते हैं। जब कभी ये वाल्व सिकुड़ जाते हैं तो इसे हृदय में छेद होना कहा जाता है। हृदय में एस ए नोड पाया जाता है, जिसे सीनो ऑरिकुलर नोड कहते हैं, जो विद्युत रासायनिक तरंगों को उत्पन्न करता है। जब कभी ये नोड खराब हो जाता है तो इसके स्थान पर कृत्रिम मशीन को लगाया जाता है, जिसे पेसमेकर कहा जाता है। इस चित्र में आप देख सकते हैं, ये पेसमेकर लगा हुआ है, इसकी लीड हृदय में लगाई जाती है।
ऐसे लोग जिनको पेसमेकर लगा होता है उन्हें चुंबकीय क्षेत्र में जाने से मना किया जाता है। हृदय में एवी नोड पाया जाता है, जिसे एट्रियोवेंट्रिकल नोड कहते हैं, जिससे उत्पन्न विद्युत रासायनिक तरंगों का प्रभाव पुरकिंजे तंतु पर पड़ता है। पुरकिंजे तंतु को इंग्लिश में एल्वेओलर फाइबर कहते हैं। इसके फलस्वरूप निलय संकुचित और शिथिलित होता है। हृदय की संकुचावस्था और शिथिलावस्था से आशय निलय की संकुचावस्था और शिथिलावस्था से है, जो पारे के स्तंभ पर क्रमशः 120 mm और 80 mm का दाब लगाता है। ब्लड प्रेशर मापने की मशीन को स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। सर्वप्रथम हेल्स नामक वैज्ञानिक ने सत्रह घोड़े का रक्त दाब मापा था। एक स्वस्थ व्यक्ति का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, जिससे हृदय धड़कन या नाड़ी दर कहा जाता है। इसे स्टेथोस्कोप से सुना जा सकता है। भ्रूण का हृदय एक मिनट में 120 से 150 बार धड़कता है और नवजात शिशु का हृदय एक मिनट में 100 से 120 बार धड़कता है। हृदय एक मिनट में 70 मिलीलीटर रक्त पंप करता है। हृदय धड़कन को नियंत्रित करने वाला केंद्र मेड्यूला ओब्लांगाटा कहलाता है। हृदय धड़कन को नियंत्रित करने वाले हार्मोन थायरोक्सिन और एपिनेफ्रिन या एड्रेनलिन हैं। हृदय धड़कन को नियंत्रित करने वाला तत्व पोटेशियम है और सोडियम भी इसकी भूमिका निभा सकता है। रक्त parisancharan tantra की खोज विलियम हार्वे ने सन 1628 ईस्वी में की थी। हृदय से संबंधित रोगों की बात की जाए तो पहला है एथेरोस्क्लेरोसिस। इसमें जब वाहिकाओं में लिपिड या कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है तो वाहिकाएं संकीर्ण हो जाती हैं, जिससे हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत हो जाती है। दूसरा है एंजाइना पेक्टोरिस। जब वाहिकाओं में लिपिड या कोलेस्ट्रॉल का अपूर्ण थक्का जम जाता है तो रक्त का क्षेपण या प्रवाह रिस रिस कर होता है, जिसके फलस्वरूप बायां कंधा, बायां हाथ एवं सीना दर्द करता है। जब यह थक्का पूर्ण हो जाता है तो रक्त का क्षेपण रुक जाता है, जिससे हृदयघाती मतलब heart अटैक कहा जाता है। इसे मायोकार्डियल इन्फेक्शन के नाम से भी जाना जाता है। heart अटैक के उपचार के लिए सर्वप्रथम बीटा ब्लॉकर औषधि का सेवन करवाया जाता है। heart अटैक आने एवं उससे बचने की घटना को गोल्डन आवर पीरियड कहा जाता है। heart अटैक एक बार आए या दस बार, व्यक्ति की मृत्यु नहीं हो सकती, क्योंकि निलय सामान्य ढंग से कार्य करता रहता है। किंतु जैसे ही निलय असामान्य ढंग से कार्य करता है, heart फेल हो जाता है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तीसरा रोग है रूमेटिक heart disease.
यह रोग आठ वर्ष तक के बच्चों को होता है, जो कान से संबंधित रोग है। जब बच्चों के कान में स्ट्रेप्टोकोकस वेरिडिनिस नामक जीवाणु संक्रमण करता है तो बच्चों का कान लाल हो जाता है, दर्द करता है और कभी-कभी दाने नुमा संरचना भी निकल आती है। लगातार संक्रमण होने के कारण यह जीवाणु कान से होते हुए शरीर में प्रवेश कर जाता है और हृदय में पाई जाने वाली महाधमनी में उपस्थित सेमिल्यूनर वाल्व को सिकोड़ देता है, जिसे हृदय में छेद होना कहते हैं। इसका केवल एक ही इलाज है, वाल्व को बदल देना। अगला है blue baby syndrome. इस रोग में भ्रूणावस्था में हृदय का पूर्ण विकास नहीं हो पाता। ये जो आप देख रहे हैं सेप्टम, इसका निर्माण नहीं हो पाता है, जिसके फलस्वरूप शुद्ध एवं अशुद्ध रक्त आपस में मिल जाते हैं और बच्चा जब जन्म हो लेता है तो उसके शरीर का रंग हल्का नीला होता है। ऐसे बच्चे मृत मृत ही पैदा होते हैं। ये आप तस्वीर देख सकते हैं एक बच्चे की, जिसे blue baby syndrome हुआ है। ये ऐसे ही नीले रंग के हो जाते हैं। नीला रंग नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है और ये बच्चे हमेशा मरे हुए ही पैदा होते हैं। heart ट्रीटमेंट की बात करें तो पहला है angioplasty और balloon therapy. इसमें वाहिकाओं में अवरोध का पता लगने पर ब्रैकियल धमनी से कैथेटर अंदर डाला जाता है, जिसके आगे बलून नुमा संरचना लगी होती है। कैथेटर को उपयुक्त अवरोध तक पहुंचाकर बलून को फुलाया जाता है और घर्षण के माध्यम से अवरोध को समाप्त कर दिया जाता है। क्योंकि यह उपचार बलून नुमा संरचना से हो रही है तो इस उपचार को balloon therapy कहा जाता है। यह उपचार कैथ लैब में होता है। इस फोटो में आप देख सकते हैं, ये है वाहिकाएँ, ये है अवरोध और ये balloon therapy हो रही है। यहाँ पे बलून को फुला देते हैं और फिर उसके बाद घर्षण करके यहाँ से अवरोध को हटा दिया गया। दूसरा है बाईपास सर्जरी। इसमें अवरोध के स्थान पर एक वाहिका को जोड़ दिया जाता है और रक्त के प्रवाह का मार्ग बदल दिया जाता है। बाईपास सर्जरी में पैर में प्राप्त होने वाली स्फेनस शिरा या हाथ से प्राप्त होने वाली रेडियल धमनी या छाती से प्राप्त होने वाली स्तन धमनी में से किसी एक का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा टाइटेनियम धातु का भी प्रयोग किया जाता है।
तीसरा है heart transplantation. जब हृदय का उपचार किसी भी प्रकार से संभव नहीं होता तो हृदय को बदल दिया जाता है, जिसे हृदय प्रत्यारोपण कहा जाता है। विश्व का पहला हृदय प्रत्यारोपण 3 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ को दक्षिण अफ्रीका के साइंटिस्ट डॉक्टर cristian barnaard के द्वारा किया गया था, जबकि भारत का पहला हृदय प्रत्यारोपण 3 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को डॉक्टर वेणुगोपाल के द्वारा किया गया था। यह प्रत्यारोपण न्यू दिल्ली स्थित एम्स हॉस्पिटल में किया गया था और यह प्रत्यारोपण सफल था। एक वैज्ञानिक थे रॉबर्ट जॉर्विक, जिन्होंने विश्व का पहला कृत्रिम हृदय बनाया था और उसका ट्रांसप्लांटेशन भी किया था उन्नीस सौ बयासी में। इन्होंने artificial heart का नाम जार्विक सेवन रखा था। यहाँ आप देख सकते हैं, ये है artificial heart. बात करें ईसीजी की तो ईसीजी को इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ कहा जाता है। यह हृदय से संबंधित यंत्र है जिसके द्वारा हृदय के संकेतों को ज्यामितीय रूप में प्राप्त किया जाता है। जब इसके संकेत सीधी लाइन में हो जाते हैं तो यह मान लिया जाता है कि हृदय ने कार्य करना बंद कर दिया है। इसका आविष्कार विलेम एंथोवन ने सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किया था। ये हैं एंथोवन, जिन्हें 1924 में फिजियोलॉजी और मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। ये एक डच वैज्ञानिक थे। तो ये थी heart एवं circulatory system से संबंधित पूरी जानकारी। So thanks for watching this video. Please subscribe this channel and like, share और कमेंट।